Hey dosto, आपका स्वागत है आज की fresh video में। तो आपने बहुत ही बार देखा होगा बड़ी बड़ी वेबसाइट के अंदर अगर किसी भी प्रकार का ऑफर आता है तो वो लोग अपनी वेबसाइट के टॉप के ऊपर एक Alert_Bar लगाते हैं। Alert_Bar के अंदर लिखा होता है कि ये ये ऑफर है, इसके बाद एक काउंटडाउन होता है कि ये ऑफर है वो इतने टाइम के बाद एंड होने वाला है। तो अगर आपका भी एक ब्लॉग है, आप ई बुक सेल करते हैं या तो आपका होस्टिंग का वेबसाइट है, तो आज के वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने WordPress website के अंदर इस प्रकार का Alert_Bar ऐड कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। तो ये सब के बारे में जानने के लिए वीडियो देखते रहिए। तो दोस्तों वैसे तो काफ़ी सारे ऑप्शन अवेलेबल है WordPress के अंदर Alert_Bar ऐड करने का, प्लगइन अवेलेबल है मार्केट के अंदर, लेकिन ये जितने भी जो प्लगइन अवेलेबल हैं वो बहुत ही महंगे हैं। अगर आप बिगिनर ब्लॉगर हैं, आपके पास बजट नहीं है तो आप इतना पैसा नहीं लगा सकते, क्योंकि Alert_Bar होता है वो कुछ टाइम के लिए होता है, इसके बाद आपको इसको रिमूव करना पड़ता है पर्टिकुलर ऑफर एंड होने के बाद। तो इसीलिए मैंने वीडियो बनाया। आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के अंदर बताऊंगा कि किस तरह से आप मैन्युअली मतलब कि कोडिंग की मदद से आप अपनी WordPress website के अंदर Alert_Bar ऐड कर सकते हो विथ काउंटडाउन टाइम। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपका किसी भी प्रकार का ऑफर या तो गिव अवे एंड होने वाला कुछ टाइम के बाद, तो आप पर्टिकुलर टाइम को भी लगा सकते हो। ये टाइम आपके Alert_Bar के अंदर शो होगा, वहाँ पर लिखा होगा कि ये जो ऑफर है या तो गिव अवे इतने टाइम के बाद एंड हो जाएगा। तो आपके सामने वेबसाइट ओपन है, इसके अंदर मैं आपको Alert_Bar ऐड करके दिखाऊंगा Infinitygyan.com के अंदर। तो सिंपल ये जो ब्लॉग है इसको हम दूसरे ब्राउज़र के अंदर टेम्पररी ओपन कर लेते हैं ताकि हमारा जो Alert_Bar है इसको हम आसानी से मॉनिटर कर सकें। तो ये जो ब्लॉक है हमने यहाँ पर ओपन कर लिया है। सिंपल ये ब्लॉक के अंदर हम Alert_Bar ऐड करेंगे यूजिंग कोडिंग। तो सिंपल आपको क्या करना है, आपको जाना है डैशबोर्ड के अंदर। सबसे पहले तो आपको एक प्लगइन ऐड करना होगा, बिल्कुल फ्री है, आपको किसी भी प्रकार का प्लगइन परचेस करने की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले आप प्लगइन ऐड कर दीजिए, प्लगइन के अंदर जाए, इसके बाद ऐड न्यू प्लगइन के अंदर जाए, इसके बाद जितने भी जो कोड है वो मैं आपको यूज़ करने को सिखाऊंगा। यहाँ पर आपको लिखना है इंसर्ट हेडर, तो आपके सामने एक प्लगइन आएगा, इसका आपको यूज़ करना है इंसर्ट हेडर एंड फुटर। ये प्लगइन मैं आपको इसलिए यूज़ करने के लिए रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि ये आपका काम है थोड़ा आसान कर देगा। वैसे तो आप विदाउट प्लगइन भी कर सकते हो, आपके हेडर और फुटर के अंदर कोड ऐड करके। आपको इस, इस केस में अगर प्लगइन यूज़ नहीं करना है तो आप थीम एडिटर में जाकर यूज़ कर सकते हो, लेकिन प्लगइन में आपको इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ, अगर आपसे किसी भी प्रकार का मिस्टेक होता है आपकी जो फाइल के अंदर तो आपका कंप्लीट साइट वो क्रैश हो सकता है। तो इसलिए मैंने आपको प्लगइन रिकमेंड किया और प्लगइन का ही आपको यूज़ करना चाहिए, ये आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। प्लगइन सक्सेसफुली एक्टिव हो चुका है। इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं हमारा कोडिंग। तो सिंपल सबसे पहले तो आपको एक CSS कोड ऐड करना है आपके साइट के अंदर। तो जितना भी जो कोडिंग इस वीडियो के अंदर हम यूज़ करेंगे वो आपको हमारे आर्टिकल के अंदर मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये आर्टिकल का लिंक है, यहाँ पर आपको देखा जाएगा BMTechTips dot com के अंदर ये जितना भी जो कोड है वो आपको मिल जाएगा, वहाँ से आपको कॉपी पेस्ट करना है। तो सिंपल सबसे पहला कोड यहाँ पर आपको देखा जाएगा सी एस एस का, इसको यहाँ से आप कॉपी कर लीजिए। इसके बाद आपको जाना है सिंपल आपके डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में जाने के बाद सिंपल आपको जाना है अपीयरेंस में। इसके बाद आपको यहाँ पर कस्टमाइजेशन के ऊपर क्लिक करना है। कस्टमाइजेशन के अंदर आपको एक एडिशनल सी एस एस का ऑप्शन मिलता है लास्ट के अंदर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो भी आपने कोड कॉपी किया है इसको पेस्ट करना है। इसको सिंपल इसके बाद पब्लिश कर दीजिए। तो ये हो गया हमारा सी एस एस का कोड। इसके बाद इसको हम क्लोज कर देंगे। इसके बाद आपको दूसरा कोड है वो आपको जो हमने प्लगइन रिसेंटली ऐड किया है इसके अंदर यूज़ करना है। तो सिंपल हम जाएंगे सेटिंग के अंदर। इसके बाद हम यहाँ पर आपको देखा देगा इंसर्ट हेडर एंड यहाँ पर आपको देखा देगा प्लगइन का सेटिंग ओपन हो चुका है। इसके बाद का जितना भी जो कोड है इसको हम यहाँ पर ऐड करेंगे। तो सिंपल हम जाएंगे आर्टिकल के अंदर। इसके बाद का एच टी एम एल का कोड है तो इसको कॉपी करके आपको पेस्ट करना है आपके बॉडी के अंदर। यहाँ पर आपको देखा देगा बॉडी। इसके बाद का जो कोड है इसको आपको यहाँ से सिंपल कॉपी करके पेस्ट करना है आपके जो फुटर के अंदर, यानी कि आपको यहाँ पर आपका फुटर दिखाई देगा। इसको यहाँ पर हम ऐड कर देते हैं। इस, इसके बाद सिंपल आपको सेव बटन के ऊपर क्लिक करना है। सेटिंग सक्सेसफुली सेव हो चुका है। अब क्या करेंगे, दूसरे ब्राउज़र के अंदर हमने वेबसाइट ओपन करके रखा है, इसको रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा Alert_Bar सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। अब आपको सिंपल इसके अंदर कस्टमाइजेशन करना है कि आपका ऑफर क्या है, आपका गिव है वगैरह। तो सिंपल इसके इसको एडिट करने के लिए आपको ये प्लगइन के अंदर ही जाना होगा। यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि योर टेक्स्ट हियर है, वहाँ पर आपको आपके ऑफर के बारे में लिखना है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे ऑफर के बारे में, इसके बाद टाइमिंग, तो यहाँ पर लिखेंगे एंड इन, यानी कि इतने टाइम के बाद ये ऑफर एंड हो जाएगा। इसको यहाँ पर हम क्या करेंगे, सेव करेंगे। इसके बाद रिफ्रेश करेंगे। तो ये हो गया special offer buy one get one free. इसके बाद एंड इन इतने टाइम के बाद। इसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा टाइमिंग है इसको हम क्या करेंगे, आगे लेकर आएंगे। यहाँ पर स्पेशल ऑफर के आगे जो एंड इन, इसके बाद इसका टाइमिंग शो होगा। इसके बाद लास्ट के अंदर हम क्या करेंगे कि लिखेंगे यूज़ प्रोमो कोड, इसके बाद हमारा प्रोमो कोड, तो यहाँ पर हम लिखेंगे बाय वन, ये हमारा प्रोमो कोड है। इसके बाद इसको सेव करेंगे, एक बार रिफ्रेश करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि ये इसका टाइम है कि ये जो ऑफर है वो इतने टाइम के बाद एंड होगा, स्पेशल ऑफर। या तो इसको और कस्टमाइजेशन हम कर सकते हैं कि ये जो टाइमिंग है इसको हम लास्ट के अंदर ही रहने देते हैं, वहाँ पर ये अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर इसको पेस्ट करते हैं, पेस्ट करते हैं एंड इन और इसके बाद इसको सेव करते हैं। तो यहाँ पर इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे तो अब आपको यहाँ पर देखा जाएगा special offer buy one get one free, use promo code, इसके बाद एंड इन इतने टाइम के बाद। टाइम यहाँ पर जो भी आपको ऐड करना है वो आपको ऐड करना है आपके कोडिंग के अंदर। तो यहाँ पर ये जो आपको फुटर के अंदर कोड मिला है इसके अंदर आपको एडिट करना है। यहाँ पर आपको देखा जाएगा कि ये जो टाइम है वो यहाँ पर आपको चेंज करना है। जैसे कि यहाँ पर हम ओपन करते हैं कैलेंडर, आज है 31 जुलाई, ये ऑफर हमें एंड करना है 5 अगस्त को। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, 5 अगस्त 2020, ये 2020, इसके बाद इसका यहाँ पर ये टाइमिंग है। इसको अगर आपको चेंज करना है तो आप कर सकते हो। ये दोपहर के बाद का टाइम है, अगर आपको जल्दी एंड करना है तो यहाँ पर लिख सकते हो 10, इसके बाद 00, या तो यहाँ पर 12 लिख लीजिए आप, इसके बाद 00, तो ये 12 बजे जो एंड हो जाएगा। इसको आप सेव कर दीजिए, यहाँ पर इसको रिफ्रेश कीजिए। तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा ये जो ऑफर है वो 5 दिन के बाद 27 मिनट के बाद ये ऑफर एंड हो जाएगा। इसको अगर आपको और लेस करना है तो यहाँ पर आप एडिट कर सकते हो, यानी कि इस ऑफर को हमें एक दिन के बाद एंड करना है तो 1 अगस्त, इसके बाद यहाँ पर 2020 और यहाँ पर आपका टाइमिंग सेम सेव कर दीजिए, रिफ्रेश कीजिए। तो अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि एक दिन के बाद ये ऑफर है कम्प्लीटली एंड हो जाएगा। तो ये एक स्पेशली ऑफर बार। तो इस तरह से आप अपनी WordPress website के अंदर Alert_Bar लगा सकते हो। आपको किसी भी प्रकार का प्लगइन परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको कोडिंग का यूज़ करना है। तो इस तरह का ऑफर बार आप लगा सकते हो। तो इसके बाद अगर आपको ये जो आपका ऑफर बार है इसका कलर वगैरह चेंज करना तो फिर से आपको अपीयरेंस के अंदर कस्टमाइजेशन के अंदर जाना है। यहाँ पर आपको एडिशनल CSS के अंदर जाना है, जहाँ पर हमने कोड ऐड किया था, और इसके अंदर से ये जो कोड है इसका बैकग्राउंड कलर आपको चेंज करना है। जैसे कि ये जो कम्प्लीटली ऑफर बार है इसका कलर हमें ब्लैक करना है, तो यहाँ पर सिक्स टाइम जीरो जीरो लिखेंगे, इसके बाद पब्लिश करेंगे और यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ आपको देखा जाएगा special offer buy one get one free, use promo code, इसके बाद ऑफर एंड। इसके बाद अगर आपको इसका कलर जो रेड करना है तो यहाँ पर मेरे पास कलर पिकर है, ये रेड कलर है, इसको मैंने पिक किया और ये जो कलर है इसका कोड यहाँ से मुझे मुझे मिला, कॉपी किया और कोडिंग के अंदर यहाँ पर पेस्ट कर देना है। इसके बाद पब्लिश, इसको रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा special offer buy one get one, इसके बाद यूज़ प्रोमो कोड। तो ये हो गया आपका Alert_Bar. तो इस तरह से आप अपनी WordPress website के अंदर Alert_Bar ऐड कर सकते हो। आई होप कि दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, साथों साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे हेल्पफुल वीडियो मिलते रहे। Thank you for watching this.